नमस्कार दोस्तो मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपनी चैनल अंकित वर्मा और लेट पी नॉटिफिकेशन में तो दोस्तो जैसा कि आप थमनेल पे देखी चुके हैं कि हिमाचल में HRTC बस सेवा बंद जो क्या नुज़े चली जनकारे आपको इस वीडियो में देते हैं तो देख सकते हैं तादा ख़वर ब्रेकिंग नुज़ आई है पांगी घाटी के लिए आगामी आदेश तक बंद हुई HRTC बस सेवा तापमान गिरावट के चलते भैसला तो हिमाचल प्रदेश की चंबा से नुज़े की हिमाचल प्रदेश के जन जाती है उपमंडल पांगी के इलाके में तापमान में काफी गिरावट होने के चलते आदेश तक ठंड और पानी के जम जाने से हिमाचल प्रदेश पत परिवान निगम HRTC बसों के परिचालन में जो है समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है गाटी में निगम द्वारा बसों के समाने परिचालन में ओक्त समस्याओं के कारण लोगों को हो रही प्रिशानियों के चलते पांच दिन से बस सेवा बंद कर दी गई है या जहनकारी अड़ा परभारी कमज सिंग ने मंगलबार को दी उन्होंने बताया कि पांगी उपमंडल और मुखेले के लियार में शीत रीतु के चलते तापमान में भारी गिरावट आई है इसके चलते अतरिक ठंड और पानी जम जाने की गटना समाने हो पिता है ऐसे में तकनिकी द्रिश्टी से बसों को स्टार्ट करना सही नहीं है कम तापमान के करणगारी के रेडियेटर में मुझूद कोलंट भी जम जाता है ऐसी स्तीती में यदि बसों को स्टार्ट किया जाता है तो इंजनवा अन्य उपकरन जो है खराब हो जाते हैं इसके साथ ही गाटी में बरफ पारी के कारण सड़ गमार भी अवरोध रहते हैं द्रुगटनाओं के संभावनाओं को मद्दे नजर रखते हुए लोगों की सुरक्षा के लिए इस तरह के कदम उठायाए जाना आवश्यक है उन्होंने लोगों से सहयोग का आवान करते हुए बताया कि मौसम के समयान ने होने की आवस्ता में बसों को सुचारू परिचालन जो है शुरू किया जाएगा तो दोस्तो यह थी तारह खबर ब्रेकिंग नियूज हिमाचल परदेश के डिस्टिक चमबा से अगर आपने विडिक वीडियो को शेयर नहीं किया है वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भोले है ताकि आप तक हिमाचल परदेश की ह और नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके धन्याबाद जय हिन जय भाद